जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath defence education YouTube channel पर। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे 11 दिसंबर 2020 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन, जो कि आपके आने वाले सभी exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। डेली हमारी करंट अफेयर की वीडियो आती है, उसको आप ज़रूर देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और Vijaypath defence education YouTube channel को सब्सक्राइब करें। आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि कवर करेगा आपके सारे के सारे अपकमिंग exam, चाहे वो आपका स्टेट का हो या फिर सेंटर गवर्नमेंट का exam हो। आप अपनी तैयारी हमारे साथ श्योर बैच के साथ स्टार्ट कर सकते हैं, जहां पर आपकी तैयारी होगी बिल्कुल बेसिक से, जिसमें आपको मिलेगी online test series, special notes और बुक्स। सो जल्दी से जल्दी आप अपना श्योर बैच स्टार्ट कर सकते हैं Vijaypath डिफेंस एजुकेशन पर। सो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है वीडियो का, फोर्ब्स की तरफ से जारी 100 पावरफुल वुमेन लिस्ट में से निम्न में से किस महिला को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, जो कि है एंजेला मर्केल। तो इनको जो है वो 100 पावरफुल वुमेन में से सबसे पहला स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने पहली बार अपने कृत्रिम सूर्य परमाणु संलयन रिएक्टर को सफलतापूर्वक संचालित किया है? तो ऐसा कौन सा देश है जिसने पहली बार जो है अपने कृत्रिम सूर्य परमाणु संलयन रिएक्टर को जो है वो सफलतापूर्वक संचालित किया है? तो उस देश का नाम है चीन। चाइना ने ऐसा पहली बार करके दिखाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन और नेपाल के 30 सदस्यों वाले सर्वेक्षण दल की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई 86 सेंटीमीटर बढ़कर कितनी हो गई है? तो अभी हाल में ही एक रिपोर्ट आई है, उसके अनुसार जो है वो दुनिया की जो सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट, उसकी हाइट जो है वो 86 सेंटीमीटर बढ़ गई है। और अगर प्रेजेंट की बात करें तो उसकी हाइट कितनी है, तो वो है double eight four eight point eight six metre. Option B जो है ये इसका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने पेरिस में साल 2024 में होने वाले खेलों में से किस खेल को आधिकारिक तौर पर ओलंपिक खेलों का दर्जा दे दिया है? तो जो हमारी अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति है उसने 2024 में होने वाले खेलों में ब्रेक डांस को जो है वो ओलंपिक खेल का दर्जा दिया है। तो ऑप्शन सी जो है ये इसका बिल्कुल सही है। तो 2024 में जो है वो आपको ओलंपिक खेलों में ब्रेक डांस भी देखने को मिलेगा। आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको इस वीडियो की पीडीएफ प्रोवाइड करवाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने हाल ही में महाराष्ट्र में स्थित किस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है?
तो आपको पता है आरबीआई को बैंकर्स बैंक के नाम से जानते हैं या फिर उसे भारत का केंद्रीय बैंक भी कहा जाता है। तो उसने जो है महाराष्ट्र में एक बैंक स्थित है कराड़ जनता सहकारी बैंक लिमिटेड, उसका लाइसेंस जो है वो रद्द कर दिया है। अगर कोई भी बैंक आरबीआई की गाइडलाइन को फॉलो नहीं करता है तो फिर उसका लाइसेंस आरबीआई के द्वारा रद्द कर दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस वीडियो का, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने नई बैग पॉलिसी के अनुसार जिसमें बैग का भार निम्न में से कितने किलोग्राम से अधिक नहीं होगा। तो केंद्रीय जो हमारी सेंटर एजुकेशन पॉलिसी आई है नई, उसमें ये बताया गया है कि जो स्कूल के विद्यार्थी हैं उनका पाँच केजी से अधिक बैग का भार नहीं होगा। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बनता है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि हमारे सेंटर के एजुकेशन मिनिस्टर कौन है और हिमाचल के एजुकेशन मिनिस्टर कौन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस पत्रकार लेखक को उनके उपन्यास the city and the sea के लिए तीसरे रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो फर्स्ट ऑप्शन है आपका राजकमल झा, उनको जो है वो रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, किस देश ने कोरोना वायरस महामारी को देखते हुए एक नया संपत्ति कानून पास किया है जिसके तहत देश के पूंजीपतियों पर एक खास टैक्स लगाया जाएगा? तो उसका आंसर है हमारा अर्जेंटीना। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप हमारा श्योर बैच स्टार्ट कर सकते हैं जो कि है हमारा सी एच एस एल और एम टी एस के लिए। उसकी जो पहले फ़ीस थी वो थी पच्चीस हज़ार, लेकिन अब प्रेजेंट की फ़ीस की बात करते हैं तो वो है पंद्रह हज़ार पाँच सौ, जो कि रहेगी चार मंथ के लिए। सो जल्दी से जल्दी आप अपना Vijaypath डिफेंस एजुकेशन में सी एच एस एल और एम टी एस का श्योर बैच स्टार्ट कर सकते हैं। हमारा एच पी पुलिस का एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है, वो भी आप मिशन 2021 के लिए उसको जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर सकते हैं। आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं जहां पर आपको daily free of cost study material provide करवाया जाता है। सो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें। डेली करंट अफेयर पाने के लिए Vijaypath defence education YouTube channel को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।